नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मुकेश और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल big jankari. आज के इस वीडियो में मैं आपको पोस्ट ऑफिस के TDS के रूल के बारे में बताऊंगा। जी हां दोस्तों, बहुत सारे व्यूअर्स का रेगुलर कमेंट आ रहा था कि सर हमें पोस्ट ऑफिस के TDS के बारे में बताइए कि पोस्ट ऑफिस की कौन कौन सी स्कीम में हमारा TDS काटा जाता है। यानी कि आप जो भी इन्वेस्टमेंट करते हैं जैसे कि RD, MIS, TD, NSC, KVP, PPF, Sukanya Samriddhi Yojana, senior citizen etcetera, जो भी स्कीम में आप निवेश करते हैं आप और आपका जो इंटरेस्ट अर्न करते हैं तो उस पर आपका कितना TDS काटा जाता है, तो इसके ऊपर मैंने एक वीडियो बनाया है। दोस्तों इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। इस वीडियो में मैं आपका पूरा डाउट क्लियर कर दूंगा कि पोस्ट ऑफिस की कौन कौन सी स्कीम में आपका TDS काटा जाता है और कौन सी स्कीम में नहीं काटा जाता है, तो आप उस हिसाब से अपना प्लानिंग करके निवेश कर सकते हैं या फिर TDS को रिटर्न या बचा सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे जो कलर लाल कलर का बटन है उसको क्लिक करके सब्सक्राइब कीजिए, ताकि जो भी पोस्ट ऑफिस से रिलेटेड इन्फॉर्मेटिव वीडियोज मैं पोस्ट करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो चलिए दोस्तों जान लेते हैं कि पोस्ट ऑफिस की कौन कौन सी स्कीम के ऊपर आपका TDS काटा जाता है। तो सबसे पहले अगर बात करें तो रिकरिंग डिपॉजिट की, जो कि RD के नाम से फेमस है, इसमें आपको मंथली कंट्रीब्यूशन करना है और एक लमसम अमाउंट मिलेगा। तो इस पर आप जो इंटरेस्ट अर्न करेंगे उसके ऊपर आपका कोई भी TDS नहीं काटा जाता है। सेकंड अगर बात करें टाइम डिपॉजिट की, जो कि TD है, इसे आप फिक्स्ड डिपॉजिट के भी नाम से जानते होंगे। इसमें आप जो भी इन्वेस्ट करेंगे इसके ऊपर जो इंटरेस्ट अर्न करेंगे उसके ऊपर भी आपका कोई TDS नहीं काटा जाता है। थर्ड नंबर की अगर स्कीम की बात करें मंथली इनकम स्कीम, ये भी एक पोस्ट ऑफिस की बहुत पॉपुलर स्कीम है जिसमें कि आप लमसम अमाउंट रखकर हर महीने मंथली इनकम कर सकते हैं। इस पर भी आप जो है मंथली इंटरेस्ट आपको मिलेगा उसके ऊपर भी कोई TDS नहीं काटा जाएगा। अगर फोर्थ नंबर की बात करें नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट, यह भी टैक्स सेविंग के लिए एक बहुत अच्छी स्कीम है, NSC के नाम से पॉपुलर है। इसके ऊपर भी आप जो इंटरेस्ट अर्न करेंगे उसके ऊपर भी कोई TDS नहीं काटा जाता है। फिफ्थ नंबर अगर किसान विकास पत्र, जो कि KVP के नाम से फेमस है, इसमें आप जो भी पैसा रखते हैं वो आपका डबल हो जाता है और उसके ऊपर जो इंटरेस्ट आप अर्न करेंगे उसके ऊपर भी आपका कोई TDS नहीं काटा जाता है। सिक्स नंबर की अगर बात करें पब्लिक प्रोविडेंट फंड, तो ये जैसे कि पीपीएफ के नाम से फेमस है ये, और ये पंद्रह साल का अकाउंट होता है। इसके ऊपर आप जो इंटरेस्ट अर्न करेंगे उसके ऊपर भी कोई TDS नहीं काटा जाएगा, पूरा का पूरा प्रिंसिपल अमाउंट और प्लस इंटरेस्ट अमाउंट आपको अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। सेवन नंबर जो कि सुकन्या समृद्धि योजना है, जो कि दस साल तक की लड़कियों के नाम से खोला जाता है और इक्कीस साल का टेन्योर होता है। तो इस पर भी आप अगर जो प्रिंसिपल अमाउंट डिपॉजिट किए हैं और इंटरेस्ट जो अर्न करेंगे, इंटरेस्ट के ऊपर आपका कोई भी TDS नहीं काटा जाएगा, प्रिंसिपल और इंटरेस्ट आपको पूरा का पूरा ट्रांसफर कर दिया जाएगा। एट नंबर की पॉइंट की बात करें तो सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम, तो दोस्तों ये जो पोस्ट ऑफिस की सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम है जो कि साठ साल से ऊपर अबव के लोगों के लिए है, तो इसमें अगर वो निवेश करते हैं तो आप जो इंटरेस्ट अर्न करेंगे उसके ऊपर TDS डिडक्ट होता है, तो इसमें भी आपका जो अमाउंट है TDS का वो हर उसके ऊपर भी कुछ रूल्स है, उस, उसके ऊपर मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ आप नीचे देख सकते हैं इंटरेस्ट अगर आप जो अर्न करते हैं साल में पचास हज़ार से अगर अधिक आप इंटरेस्ट अर्न किया है अपने फाइनेंशियल ईयर में तो ही आपका TDS इस पर डिटेक्ट होगा। सपोज आपने इसमें इन्वेस्ट किया है और आपका पचास ईयरली जो इंटरेस्ट है पचास हज़ार से कम आपको आता है तो उसके ऊपर आपका कोई भी TDS नहीं कटेगा। तो जैसे कि आप जानते हैं कि सीनियर सिटीजन स्कीम में आप मैक्सिमम पंद्रह लाख रुपए तक का निवेश कर सकते हैं। तो अगर उसके इंटरेस्ट की बात करें तो साल भर में ये पचास हज़ार से ज़्यादा हो जाता है, तो उस केस में आपका TDS कटेगा। पर अगर आप चाहते हैं कि आपका TDS ना कटे तो उसके लिए एक आपको फॉर्म देना होगा जो कि फिफ्टीन एच फॉर्म होता है और ये खास सीनियर सिटीजन के लिए होता है। ये फॉर्म अगर आप भर कर हर साल अपने पोस्ट ऑफिस में सबमिट करेंगे तो आपका जो TDS है वो काटा नहीं जाएगा। पर इसके ऊपर भी एक रूल बनाया हुआ है, अगर आपकी इनकम टैक्सेबल नहीं है तो ये आप फॉर्म दे सकते हैं। बाकी अधिक जानकारी के लिए आप अपने टैक्स कंसल्ट को कंसल्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों इस चैनल पे पोस्ट ऑफिस से रिलेटेड बहुत सारी वीडियोस बनाई हुई है, अपलोड करी हुई है, आप देख सकते हैं एक एक करके। जैसा कि मैंने TDS के बारे में बताया तो आप ये वीडियो भी देख सकते हैं जिसमें कि मैंने हर स्कीम की मैक्सिमम और मिनिमम डिपॉजिट के बारे में बताया है कि मिनिमम आप कितना निवेश कर सकते हैं और मैक्सिमम कितना निवेश कर सकते हैं पोस्ट ऑफिस की जो भी स्कीम में। साथ ही और एक और वीडियो बनाया है जिसमें कि मैंने पूरा डिटेल में बताया है कि पोस्ट ऑफिस की हर स्कीम के कितने टेन्योर की होती है, मतलब यानी कि उसका कितना Maturity पीरियड होता है और साथ ही उस स्कीम में को आप कब Pre Maturity कर सकते हैं और अगर आपको लोन की ज़रूरत हो तो आप कब लोन उठा सकते हैं, तो उसके ऊपर भी एक सेपरेट वीडियो बनाई हुई है। साथ ही अगर आप पोस्ट ऑफिस की स्कीम में निवेश करना चाहते हैं तो क्या आप, बहुत लोगों का ये डाउट होता है क्या सेविंग्स अकाउंट खोलना मैंडेटरी है, तो उसके ऊपर भी मैंने वीडियो बनाई हुई है। इस वीडियो को भी जरूर देखेगा, इन वीडियोज़ की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो अगर आप ये वीडियो देखेंगे तो आपका मोस्टली सारा डाउट क्लियर हो जाएगा।
तो दोस्तों पोस्ट ऑफिस की सारी स्कीम के TDS के बारे में मैं आपको सारी जानकारी दे पाऊंगा। फिर भी अगर आपका कोई डाउट है तो आप मुझे नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं रिप्लाई देने की जरूर कोशिश करूंगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, साथ ही इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा ताकि वह भी TDS के बारे में सारी जानकारी मिल सके। और अगर चैनल पर अभी तक नए हैं तो नीचे जो लाल कलर का बटन है उसको क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जो भी पोस्ट ऑफिस से रिलेटेड इन्फॉर्मेटिव वीडियो पोस्ट करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे। Thank you.